ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। अगर आप ग्रहों की वजह से बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से आपको समझाऊंगा। बस आपको थोड़ा सा सरसों का तेल लेना है, एक छोटा सा उपाय करना है, आपके जीवन में जो भी कष्ट होंगे वो शनि भगवान ज़रूर दूर करेंगे। कैसे करना है बताऊँगा, लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह कहूँगा कि जिसने अभी चैनल subscribe नहीं किया तो चैनल subscribe करना और वीडियो को लाइक ज़रूर किया करिए, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। स्क्रीन हमें लेना होगा यहाँ पर सरसों का तेल, एक छोटी सी कटोरी लेना पतली सी, और उसमें बस एक चम्मच या फिर 2 चम्मच सरसों का तेल डाल देना। ज़्यादा मत डालना, बहुत महंगा है, घर वाले बहुत पीटेंगे, ठीक है। तो आपको इस थोड़ा सा बस सरसों का तेल लेना है और इसमें आपको एक रुद्राक्ष डाल देना है इसी सरसों के तेल में। अब यहीं पर आपके दिमाग में एक सवाल होगा, भैया कितने मुखी रुद्राक्ष ले लें? इसकी कोई दिक्कत नहीं है, आपके घर में जितने भी मुखी रुद्राक्ष बहुत आसानी से मिल जाएँ आपको, तो आप उसको लेकर इसमें डाल देना। उसके बाद इस कटोरी के लेके आपके घर के आसपास कहीं पर भी शनि भगवान की फोटो, मूर्ति, प्रतिमा हो तो वहां पर ले जाकर के आपको यह कहते हुए समर्पित करना है कि आपके जीवन में जो भी कष्ट हैं, जो भी ग्रह परेशान हैं या फिर शनि भगवान नाराज हो गए हैं, तो वह उससे खुश, आप उनसे वहां पर प्रार्थना करेंगे और पूरी की पूरी कटोरी आपको समर्पित कर देनी है। बहुत सारी महिलाएं यहाँ पर आप सोचेंगी, जितनी भी मेरी बहनें हैं वो कहेंगी भैया क्या हम लोगों को शनि भगवान को जा कर के समर्पित करना चाहिए? देखो, आपको टच नहीं करना है, आपको छू करके फिर अपने मस्तक वगैरह पे नहीं लगाना है, बस आपको थोड़ा दूर से ही इसको कर लेना है। तब भी अगर आपको दिक्कत है कि नहीं हम तो नहीं जाएंगे पास में, तो आपके पास एक ऑप्शन है, आप अपने साथ अपने बच्चे को ले जाएं, अपने हस्बैंड को ले जाएं, माता पिता को ले जाएं और उनको दे दें चढ़ाने के लिए, और उनसे भी कह दें कि यही प्रार्थना कर लेना कि हमारे घर में जो भी या फिर हमारे जीवन में जिस भी प्रकार के ग्रह परेशान कर रहे हैं वो शांत कर दें। आप कहोगे भैया रुद्राक्ष को हम तेल में डालने का मतलब क्या है? देखो, रुद्राक्ष का मतलब क्या है? रुद्र। रुद्र मतलब क्या है? भगवान शिव। तो जब भगवान शिव और शनि दोनों का मिलन कर करके आप उस रुद्राक्ष के तेल वाले को आपको समर्पित करोगे जब आप भगवान शनि को, तो आप उससे जो भी कष्ट होंगे, जो भी ग्रह होंगे वो शांत ज़रूर होंगे। कहोगे भैया इस उपाय को कब करना है? तो इस उपाय को सिर्फ और सिर्फ शनिवार के दिन करना है, वो भी शाम के टाइम पे, प्रदोष काल में, ठीक है, और कभी भी आपको नहीं करना, ठीक है। कोशिश की है आपको अच्छा समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए, कुछ पूछना हो नहीं समझ में आया नीचे कॉमेंट में पूछें। आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं चैनल को subscribe ज़रूर करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।